Okay, welcome back students. So बेटा आज का जो टॉपिक रहेगा, टॉपिक का नाम है refraction थ्रू प्रिज्म। बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है। अब टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले हम लोग पहले कुछ जनरल बेसिक इंट्रोडक्शन ले लेते हैं कि प्रिज्म था क्या। देखिए प्रिज्म की अगर बात करें तो बेसिकली जैसे आपके सामने ये प्रिज्म को दिखाया जा रहा है, इस प्रिज्म में टोटल दो फेस तो ट्रायंगल शेप में रहते हैं और बाकी रेस्ट ऑफ द जो पॉइंटेड फेस रहते हैं वो रेक्टेंगल शेप में रहते थे। दो ट्रायंगल शेप में और तीन अगर बात करें आपके कौन से हैं, रेक्टेंगल फेस में रहते थे। अब इसी चीज़ के अकॉर्डिंग हम लोगों को यहाँ के केस में आज के क्वेश्चन में ये फाइंड आउट करना है कि एग्जैक्ट अगर किसी प्रिज्म के अंदर हम लोग यहाँ के केस में रिफ्रैक्शन क्रिएट करवाते हैं तो लाइट इसके केस में भी बेंड होती है। अगर बेंड होती है तो वो अपने ओरिजिनल रास्ते से कितना अपने आप को डेविएट कर जाएगी, भटका देगी, उस चीज़ को मुझे यहाँ के केस में आज फाइंड आउट करना है। अब इसकी डेरिवेशन की तरफ चलने से पहले बेटा आप लोगों को कुछ बेसिक चीज़ें याद होनी चाहिए जो छोटी क्लासेस में आप लोगों को पढ़ाई गई थी और यहाँ पे वो चीज़ें यूजेबल रहेंगी, इसलिए पहले मैं आप लोगों को उन चीज़ों के बारे में थोड़ा बता दूँ। जैसे एक कंसेप्ट यहाँ के केस में यूज़ होगा, sum of two interior angle is always equals to one exterior angle. ये कंसेप्ट आप लोग बार बार पढ़ते आ रहे हो, किसी भी इंटीरियर, किसी भी ट्रायंगल के अंदर दो इंटीरियर एंगल का सम एक एक्सटीरियर एंगल के बराबर होता है। ऐसे ही आपको याद रखना है किसी ट्रायंगल के अंदर जो इंटीरियर एंगल का सम होता है वो कितने के बराबर होता है, 180 डिग्री। और सिमिलरली किसी क्वाड्रिलेटर के अंदर that is four side figure के अंदर जो इंटीरियर एंगल का सम होता था वो कितना होता था, 360 डिग्री। एंड आफ्टर दैट ये कंसेप्ट अभी आप लोगों ने प्रीवियस वाले मेरे वीडियोस लेक्चर में भी देखा था कि जब एंगल छोटे किए जाते हैं उस वक्त हम लोग साइन आई की वैल्यू ऑलमोस्ट आई के बराबर ले लेते हैं, साइन आर की वैल्यू किसके बराबर ले लेते थे, आर के बराबर, और साइन ई की वैल्यू किसके बराबर ले लेते थे, ई के बराबर। ये हमारे पास बेसिकली जनरल कंसेप्ट थे। अब इसी के रिलेटेड अगर बात करें, ये कंसेप्ट हमारे यहाँ के आज के टॉपिक में यूजेबल रहेंगे, इसलिए मैंने पहले आप लोगों को ये चीज़ें क्लियर कर दी। अब बेटा टॉपिक की तरफ चलते हैं। पहले मैं आपको डायग्राम समझाऊंगा, इसकी डायग्राम कैसे बनेगी पहले वो चीज़ें क्लियर करेंगे। देन आफ्टर दैट डायग्राम के बाद मैं आपको इसकी शॉर्टकट ट्रिक बताऊंगा। बेटा सारी खेल उसी शॉर्टकट ट्रिक का है, अगर आपको शॉर्टकट ट्रिक्स याद रही तो इट मीन्स आप इसकी डेरिवेशन को बड़ी आसानी से कवर अप कर लोगे। ठीक है, तो सबसे पहले डायग्राम को बनाने का तरीका समझते हैं। तो देखिए ये प्रिज्म के केस में अगर बात करें तो बाहर एक रेयर मीडियम है और अंदर एक डेंसर मीडियम है। मैं रेयर मीडियम का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है इसे किससे डिनोट कर लेता हूँ, let it be mu one, और जो अंदर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है उस रिफ्रैक्टिव इंडेक्स को मैं किससे डिनोट कर लेता हूँ, let it be mu two. ठीक है, इस मटेरियल का अंदर का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है उसे किससे डिनोट कर लेता हूँ, म्यू टू रिप्रेजेंट कर देता हूँ।
अब देखिए मैं यहाँ के केस में कुछ एंगल से पहले नंबर लाइट को इंसिडेंट कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ के केस में दो चीज़ें साथ साथ में लेके चलूँगा। मैं कहूँगा कि अगर प्रिज्म नहीं हुआ तो लाइट कैसे जानी चाहिए, अगर प्रिज्म हुआ तो लाइट कैसे आएगी। तो देखिए मैं यहाँ के केस में अभी लाइट को इस सरफेस के ऊपर कुछ एंगल क्रिएट करके गिरा रहा हूँ। Let it be ये एक लाइट इंसिडेंट गई, तो अगर मैं कहता हूँ कि ये लाइट प्रिज्म ना होता तो कैसे चलती, स्ट्रेट लाइन में चलती रहती, क्योंकि न्यूटन का कंसेप्ट था कि लाइट हमेशा स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है। तो अगर ये प्रिज्म बीच में नहीं होता तो लाइट स्ट्रेट लाइन में चलती रहती और ये बेंड नहीं होती। तो इस लाइन को मैं ऐसे करके ड्रॉ कर देता, लेकिन ये प्रिज्म आने के कारण लाइट क्योंकि रेयर से डेंसर में जा रही तो बेंड करेगी। अब बेंडिंग अगर शो करवानी है तो बेंडिंग के लिए आपको नॉर्मल चाहिए होता है। तो हम लोग काम क्या करते हैं, इसके लिए सबसे पहले एक नॉर्मल को ड्रॉ करना स्टार्ट कर देते हैं। तो देखिए इस पॉइंट के अकॉर्डिंग मैं नॉर्मल यहाँ के केस में ड्रॉ कर रहा हूँ। तो let it be ये मेरे पास यहाँ के पॉइंट के अकॉर्डिंग एक नॉर्मल ड्रॉ कर दिया, ठीक है। ये ग्रीन कलर पॉइंट के अकॉर्डिंग मैंने नॉर्मल ड्रॉ कर दिया। अब देखिए लाइट रेयर से रेयर मीडियम में जा रही थी, तो रेयर से डेंसर मीडियम में गई तो बेंड टूवर्ड्स द नॉर्मल, और नॉर्मल नीचे है तो इसका मीनिंग लाइट भी नीचे की तरफ बेंड होनी चाहिए, तो ये बेंड होके नीचे की तरफ आएगी। इसलिए ये रेड कलर की लाइन अगर बात करें यहाँ से अपने आप को मोड़ के थोड़ा नीचे की तरफ ले आएगी। जाना ऐसे चाहिए था, लेकिन डेंसर मीडियम आने के कारण ये बेंड कर जाती है, तो इसकी बेंडिंग करवा के मैं इधर इस पॉइंट पे इंडिकेट कर देता हूँ, ये ऐसे करके आ गया, ठीक है। अब लाइट जब बेंड होके यहाँ पे पहुंची तो अब हमारे पॉइंट ऑफ व्यू के अकॉर्डिंग लाइट फिर से डेंसर से रेयर में जा रही है, और डेंसर से अगर रेयर में गई तो फिर से रूल हम लोगों ने पढ़ा, कोई लाइट डेंसर से रेयर में जाएगी तो हमेशा बेंड कहाँ, सॉरी बेंड कहाँ की तरफ करती है, अवे फ्रॉम द नॉर्मल. तो मुझे नॉर्मल फिर से बनाना पड़ेगा। तो इस सरफेस के लिए मैं वापस एक नॉर्मल ड्रॉ करता हूँ, तो ये नॉर्मल इस सरफेस के अकॉर्डिंग कुछ इस तरीके से यहाँ के केस में मैंने बना के बता दिया आपको। देखिए ये नॉर्मल आ गया, ठीक है। तो अब इसी पॉइंट के अकॉर्डिंग अगर बात करें तो हम लोगों ने नॉर्मल भी ड्रॉ कर दिया। अब रूल के अकॉर्डिंग देखा जाए तो ये लाइट एक्चुअल में जानी कैसे चाहिए थी, सीधे जानी चाहिए थी, लेकिन ये बेंड कहाँ की तरफ करेगी, अवे फ्रॉम द नॉर्मल. तो देखिए आप थोड़ा सा खुद इस चीज़ को एनालाइज करिए, ये लाइन ऐसे जा रही थी तो bend away from the normal करना तो ऊपर की तरफ गया तो नॉर्मल की तरफ चले जाएगी, तो नीचे की तरफ लेके आना पड़ेगा इसे। तो इसलिए मैं इस लाइट को बेंड करके कहाँ की तरफ ले आऊँगा, नीचे की तरफ। तो मैं इसी पॉइंट को यहाँ की केसेस में ऐसे कंसीडर कर देता हूँ, ये लाइट बेंड होके यहाँ की तरफ आ गई। तो मैंने कहा अगर ये यहाँ के केस में मुड़ के नीचे की तरफ आती है तो अगर ये स्ट्रेट लाइन में चलती तो कैसे चलती है, मैं इसी लाइन को एक्सटेंड कर देता हूँ पीछे की तरफ, तो ये ऐसे करके स्ट्रेट चले जाती। पॉइंट क्लियर होगा। ये वैसा ही कंसेप्ट, अगर रिवर्स होती तो मीनिंग क्या होता, लाइट यहाँ के केस में प्रिज्म नहीं होता, ये लाइट भी कैसे चलती, सीधे चलती, तो दोनों एक जगह पे मीट कर जाते, ठीक है। तो अब इसी पॉइंट के अकॉर्डिंग अगर बात करें तो हम लोग इनके कंसीडरिंग पॉइंट के बारे में मेंशन करेंगे। तो ध्यान से देखते चलिए, अभी मैं इस कंसेप्ट को नाम दे रहा हूँ। देखिए अब देखिए ये इंसिडेंट रे थी और ये मेरे पास नॉर्मल रे थी। इंसिडेंट रे और नॉर्मल रे के पॉइंट के अकॉर्डिंग कंसीडर करते हैं। हम इस पॉइंट का नाम रख लेता हूँ let it be A dash, capital A dash रख दिया।
और इसी तरीके से इस पॉइंट का नाम बेटा मैं रख देता हूँ capital B, capital B mention कर रहा हूँ। इसी पॉइंट के अकॉर्डिंग अगर बात करें, इस पॉइंट का नाम मैंने यहाँ के केस में मेंशन कर दिया कैपिटल सी, और इसी पॉइंट के अकॉर्डिंग अगर बात करें इस चीज़ का नाम मेंशन कर दिया कैपिटल डी। अब देखिए ये नॉर्मल रे, ये इंसिडेंट रे, नॉर्मल और इंसिडेंट के बीच में जो एंगल बनता है इसे नाम देते हैं एंगल ऑफ इंसिडेंट, इसे डिनोट कर देते हैं आई से। इसी तरीके से देखिए ये था इसका ओरिजिनल रास्ता, लेकिन लाइट भटक के इस रास्ते में चलेगी, तो लाइट अगर भटक गई तो इसे हम लोग कहेंगे एंगल ऑफ डेविएशन क्रिएट करना। और इस एंगल ऑफ डेविएशन को बेटा हम लोग यहाँ के केस में किससे डिनोट कर देंगे, डेल्टा वन से। और इसी तरीके से फिर से देखिए ये इसका ओरिजिनल रास्ता था, ये भटक के इस रास्ते में आ गए, इसका मीनिंग ओरिजिनल रास्ता और भटके हुए रास्ते के बीच में जो एंगल होता है वो एंगल होता है एंगल ऑफ डेविएशन, जिसे हम लोग किससे डिनोट करते हैं, डेल्टा टू से। अब इसी तरीके से अगर बात करें तो देखिए ये नॉर्मल, ये इंसिडेंट रे थी, ये लाइट जैसे ही एंटर की अंदर की तरफ तो ये बन गई रिफ्लेक्टेड रे। रिफ्लेक्टेड रे और नॉर्मल के बीच में जो एंगल बनता है उस एंगल का नाम होता है बेटा that is known as angle of refraction, जिसे मैं किससे डिनोट कर रहा हूँ, आर वन से। और इसी तरीके से ये अगर बात करें तो इसी पॉइंट के अकॉर्डिंग ये रिफ्लेक्टेड रे, ये नॉर्मल रे, इसी पॉइंट के अकॉर्डिंग इस एंगल का नाम भी कर रख देता हूँ मैं are to. Point clear हो गया। अब इसी तरीके से अगर बात करें तो देखिए जो लाइट टकरा के बाहर आती है उसका नाम होता है बेटा इमरजेंट रे, उसका नाम क्या होता है, इमरजेंट रे। तो ये नॉर्मल और इमरजेंट रे दोनों के बीच में जो एंगल बनता है इस एंगल को नाम देते हैं बेटा that is known as angle of emergent, जिसे हम लोग स्मॉल ई से डिनोट करते हैं। अब मैं इसके अलावा इनके नाम थोड़े से मेंशन कर दूं। ये हमारे पास ए डैश, ये बी, ये सी और ये डी है। इसी तरीके से अगर बात करें तो इस पॉइंट का नाम मैं मेंशन कर रहा हूँ ओ, और इस पॉइंट का नाम मैं मेंशन कर रहा हूँ ओ डैश। पॉइंट क्लियर हो गया। फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ये ओ और ये ओ डैश। इसी तरीके से इस नॉर्मल लाइन का नाम रख देता हूँ एन, इस नॉर्मल लाइन का नाम क्या रख देता हूँ, let it be N dash. ठीक है, अब हमारे पास कंसेप्ट के अकॉर्डिंग जनरली जो वैल्यूज चाहिए वो आगे देखो। अब ये एंगल ऑफ इंसिडेंट, सॉरी ये एंगल ऑफ डेविएशन है, ये एंगल ऑफ डेविएशन, दो एंगल ऑफ डेविएशन को मिला के टोटल एंगल ऑफ डेविएशन को रिप्रेजेंट कर देता हूँ यहाँ के केस में। इसे मैं यहाँ के केस में किससे डिनोट कर रहा हूँ बेटा, डेल्टा से। और इसी तरीके से आप लोगों ने इवन की नाइन्थ क्लास में एक थ्योरम पढ़ी थी। थ्योरम में क्या समझाया गया था, अगर किसी ट्रायंगल का बेस सेम हो तो उसके ऊपर दो ट्रायंगल बन जाए, सेम बेस पे दो ट्रायंगल बन जाए, उनके अपर एंगल दोनों हमेशा क्या होते थे, बराबर। यहाँ के केस में ये प्रिज्म है, इस प्रिज्म का जो angle of angle of prism होता है उसे डिनोट करते हैं बेटा हम लोग कैपिटल ए से। अब इसी पॉइंट के अकॉर्डिंग तो यहाँ के केस में ये अपर एंगल का जो पॉइंटेड है इसका नाम भी क्या आ जाएगा, कैपिटल ए मेंशन कर दिया। ठीक है पॉइंट। तो देखिए जनरली सारी रिलेवेंट पॉइंटेड हमारे हमारे पास आ चुका है। मैं फिर से जल्दी से इस चीज़ को रिपीट करता हूँ। Incident ray, normal ray, ये अगर बात करें इसका ओरिजिनल पाथ था, बट ये डेविएट होके इस रास्ते पे आ गई, तो ये एंगल ऑफ डेविएशन बना। फिर इस तरीके से ये एक्चुअल में ऐसे सीधे जानी चाहिए थी, लेकिन ये रे, रेयर मीडियम में आ रही है तो फिर से बेंड कर जाती है। तो इस पॉइंट के अकॉर्डिंग ये single second angle of deviation. बेटा आपको एक रिक्वेस्ट है कि आप जब इस वीडियो को देखोगे तो प्लीज़ एक बार रोक के इस चीज़ को रिवाइज ज़रूर कर लेना, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं इसकी डेरिवेशन की तरफ। एक डेरिवेशन आपको मैं अभी करवाता हूँ, सेकंड वीडियो उसके बाद बनाऊंगा जिसमें मिनिमम डेविएशंस के बारे में आपको समझाया जाएगा। सो देखिए बेटा, इसकी शॉर्टकट ट्रिक आप लोग अच्छे से याद कर लीजिए, बस आपको इसी शॉर्टकट ट्रिक के बेस पे सारी कहानी को निकालना है। तो ये आपके सामने मैं शॉर्टकट ट्रिक बता रहा हूँ, ये शॉर्टकट ट्रिक है इस पूरे क्वेश्चन को टैकल करने की। पहला नंबर लेफ्ट साइड, फिर राइट साइड, फिर अपर ट्रायंगल, फिर लोअर ट्रायंगल, फिर क्वाड्रिलेटरल। देखिए लेफ्ट साइड आ गई ये वाला कंसेप्ट जिसमें एंगल आई की वैल्यू को फाइंड आउट किया जाएगा। फिर आया राइट साइड, राइट साइड कौन सा आ गया, इमर्जेंट पॉइंट। फिर इसके बाद लिखा गया बेटा upper triangle. Upper triangle means इस लाइन की अपर जो ट्रायंगल बन रही है, जैसे बी ओ सी ये ट्रायंगल। इसके बाद आया बेटा लोअर ट्रायंगल, लोअर ट्रायंगल में कौन सा आ गया, बी ओ डैश सी वाला। फिर इसके बाद क्वाड्रिलेटरल, इसका मीनिंग दोनों ट्रायंगल्स को कंबाइन कर दिया जाए तो क्वाड्रिलेटरल, ठीक है। तो आपको यही शॉर्टकट ट्रिक याद रखनी है, इसी के बेस पे ये डेरिवेशन पूरी कंप्लीट की जाएगी। सो देखिए हम लोग स्टार्ट करते हैं अपनी ट्रिक के बेस पे। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं लेफ्ट साइड के बारे में। तो लेफ्ट साइड में एक चीज़ आपको दिख रही है कि हमारे पास जो एंगल ए, ये ए डैश बी और अगर बात करें एन, ये एक लाइन की ग्रीन कलर की और ये रेड कलर की लाइन जो डॉटेड लाइन जा रही है, ये दोनों एक दूसरे को क्रॉस कर रहे हैं। तो इसका मीनिंग ये वर्टिकल ऑपोजिट एंगल हुए। तो यहाँ के केस में लिख रहा हूँ angle A dash B N is equal to angle O B O dash, इसके बराबर आना चाहिए ओ बी ओ डैश के बराबर आना चाहिए। और रीज़न यहाँ पे लिख देता हूँ वर्टिकल ऑपोजिट एंगल है, इसलिए वर्टिकल ऑपोजिट एंगल है, that is why, ठीक है। अब इसी तरीके से अगर बात करें तो वर्टिकल ऑपोजिट एंगल के अकॉर्डिंग it means यहाँ के केस में एंगल आई बना था, ये एंगल आई किसके बराबर आ जाएगा, क्योंकि यहाँ तो दो एंगल बन रहे हैं, इसका मीनिंग दो एंगल को ऐड करके एंगल आई के बराबर आ रहा है। तो डेल्टा वन प्लस क्या आ जाएगा आर वन। मुझे यहाँ के केस में डेल्टा वन की वैल्यू चाहिए, तो अगर डेल्टा वन की वैल्यू चाहिए तो कैसे की निकाला जाएगा इसे, इस पॉइंट के अकॉर्डिंग अगर बात करें तो मैं मेंशन कर देता हूँ कि आर वन प्लस का वहाँ जाके क्या हो जाएगा माइनस का, तो delta one is equal to कितना आ जाएगा, यहाँ के केस में आई माइनस are one आ गया। इसे रख लो इक्वेशन नंबर फर्स्ट। ये हमारे पास अगर बात करें तो लेफ्ट साइड निकल गई, तो लेफ्ट साइड का काम यहाँ के केस में क्या हो गया, खत्म हो गया। अब इसके बाद कौन आया मेरे पास, right side. Similarly right side को देखिए आप, राइट साइड के केस में angle D C N dash, इस पॉइंट के अकॉर्डिंग लिख देता हूँ एंगल, यहाँ के केस में angle D सी एन डैश। ये एंगल अगर बात करें तो यहाँ के केस में किसके बराबर आ रहा है, देखो ये लाइन यहाँ के केस में स्ट्रेट लाइन जा रही है, ये डॉटेड लाइन जा रही है, ये दोनों अगर बात करें वर्टिकल ऑपोजिट एंगल बना रहे हैं, इसका मीनिंग दूसरा एंगल कौन सा, ओ सी ओ डैश। तो यहाँ पे भी लिख देता हूँ angle O C O dash लिख दिया। अब आप मुझे बताइए यहाँ के केस में एंगल कितना बना, ई, ये आ गया एंगल ई, किसके बराबर आ रहा है एंगल ई, एंगल ई अगर बात करें यहाँ के केस में इन दो को ऐड करके आ रहा है, तो इसका मीनिंग किसके किसे ऐड करने पे आ रहा है, यहाँ के केस में are two plus किसके बराबर आया, डेल्टा टू के बराबर। आपको किसकी वैल्यू चाहिए थी, डेल्टा टू, तो डेल्टा टू की वैल्यू को हम लोग यहाँ के केस में कैसे फाइंड आउट करेंगे, are two plus का वहाँ जाके क्या आ जाएगा, माइनस का। तो ये delta two is equal to कितना आ जाएगा यहाँ के केस में, are two plus का वहाँ जाके क्या आ जाएगा, माइनस का। तो ये हमारे पास ये बन गई इक्वेशन नंबर सेकेंड। इसी पॉइंट के अकॉर्डिंग ये दो इक्वेशंस हमारे केस में बन गए, इसलिए हमारी ये राइट साइड भी यहाँ के केस में क्या हो गए, खत्म। अब बात आती है अपर ट्राइंगल की। तो अपर ट्राइंगल को देखा जाए तो ट्राइंगल कौन सी है, पहले नंबर तो ये समझते हैं। I hope कि आप लोगों को ये दो इक्वेशंस क्लियर हुई होंगी। अब इसी तरीके से थर्ड स्टेप की तरफ चलते हैं अपनी ट्रिक के केस पे। तो थर्ड पॉइंट था हमारा अपर ट्राइंगल। तो अपर ट्राइंगल के केस में ट्राइंगल कौन सी दिख रही है, इन ट्राइंगल यहाँ के केस में ट्राइंगल का नाम क्या है, ओ, ये बी और ये सी। इसी तरीके से लिख दिया in triangle O B C. और इस ट्राइंगल की बात करता हूँ तो इसका मीनिंग क्या होगा, देख सामने दिख रहा है दो इंटीरियर एंगल है एक एक्सटीरियर है। तो मैं लिख देता हूँ यहाँ के केस में दो इंटीरियर कौन कौन से, delta one plus delta two किसके बराबर आने चाहिए, डेल्टा के बराबर। इसलिए यहाँ के केस में क्या लिख दिया, delta one plus delta two किसके बराबर आ गया, डेल्टा के बराबर। इसे रख लिया इक्वेशन नंबर क्या मैंने थर्ड। अब मैं काम क्या करता हूँ, पीछे मैंने डेल्टा वन और डेल्टा टू की वैल्यू निकाली, यहाँ पुट कर देता हूँ। तो लिख देता हूँ put equation, put equation first and second, first और सेकंड को पुट करता हूँ किसमें, थर्ड में पुट करता हूँ। तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा, इसका आंसर हमारे पास रिलेवेंट बन जाएगा। डेल्टा वन की वैल्यू कितनी आ गई, आई माइनस आर वन आ गया, प्लस अगर बात करें डेल्टा टू की वैल्यू कितनी आ गई, ई माइनस कितना आ गया, are to आ गया। इसी पॉइंट के अकॉर्डिंग दोनों को ऐड करके किसके बराबर आ रहा है, डेल्टा के बराबर। तो इसी चीज़ को थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेता हूँ। I plus E as it is रहा, दोनों में से माइनस कॉमन लिया, आर वन प्लस क्या बना दिया, are to. और इसी पॉइंट के अकॉर्डिंग मैंने इसी चीज़ को सिंप्लीफाई करके किसके बराबर ले लिया, delta. That's the equation number is your fourth. देखिए मैंने इसमें ज़्यादा जंबल नहीं किया, सिंपली I और ई को इकट्ठा लिखा, माइनस कॉमन ले लिया, आर वन और R two as it is mention कर दिया। पॉइंट क्लियर हो गया। तो अब इसी पॉइंट के अकॉर्डिंग हमारे पास ये अपर ट्राइंगल का कंसेप्ट भी I think आप लोगों को सबको क्लियर हुआ होगा। अब चलते हैं हम लोग लोअर ट्राइंगल के बेस पे। अब लोअर ट्राइंगल के बेस पे देखते हैं क्या पॉइंट है। तो लोअर ट्राइंगल कौन सी दिख रही है ट्राइंगल इस डायग्राम में, मैं आपको यहाँ से दिखाता हूँ। देखो ट्राइंगल कौन सी दिख रही है, बी ओ डैश और साथ में क्या है C, B O dash C. इस पॉइंट के अकॉर्डिंग बात कर रहे हैं। तो यहाँ के केस में मैं इस ट्राइंगल को यहाँ के केस में सॉर्ट आउट करता हूँ।
दीजिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ इन ट्राइंगल, कौन सी ट्राइंगल है यहाँ के केस में, बी ओ डैश, ये सी की बात कर रहा हूँ, in triangle B O dash C, इस ट्राइंगल की बात कर रहा हूँ। तो इस ट्राइंगल के केस में तो हम लोगों को तो कोई रूल दिख नहीं रहा कि एक्चुअल में कोई रूल इंप्लीमेंट हो दो ट्राइंगल को ऐड करके या sum of two interior angle one exterior. यहाँ पे तो सिंपली एक चीज़ हमारे पास रूल पड़ा था पीछे कि sum of all interior angle is always equals to किसके बराबर होता है, 180 डिग्री। तो पहला एंगल बन रहा है आर वन, दूसरा एंगल बन रहा है are to, तीसरे एंगल मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता, इसलिए इसका नाम क्या रख देता हूँ, ओ डैश रख देता हूँ। तो हमारे पास कंसेप्ट क्या आ जाएगा, R one plus R two plus O dash angle is equal to कितने के बराबर आ गया, 180 डिग्री। ठीक है, ये पॉइंट मेरा। अब मैं यहाँ के केस में इसे रख लेता हूँ इक्वेशन नंबर फिफ्थ। ये क्वेश्चन इक्वेशन नंबर फोर्थ यहाँ पे थी हमारे पास नीचे, तो इसी पॉइंट के अकॉर्डिंग इक्वेशन नंबर ये फिफ्थ रख दी मैंने। ठीक है, प्लीज़ सब बच्चों को एक रिक्वेस्ट है, साथ साथ में जब वीडियोस को देख रहे हो तो साथ साथ में रिटर्न जरूर करते जाइए, क्योंकि रिटर्न करते रहो, क्योंकि बुक को शफल इसलिए करना पड़ रहा है क्योंकि डेरिवेशन थोड़ी बड़ी है, तो एक ही डायग्राम के उस पॉइंट के अकॉर्डिंग ये सॉल्वेशन नहीं बन पाती। ठीक है, इसलिए आपको रिक्वेस्ट है कि आप जब भी इस वीडियो को देखोगे तो एटलीस्ट साथ में उसकी डेरिवेशन साथ साथ में नोट के ऊपर सॉल्ट आउट करते जाना। ओके, ये आ गया। अब it means हमारे पास यहाँ के केस में लो ट्रायंगल का कंसेप्ट भी खत्म हुआ। अब बचा कौन है, क्वाड्रिलेटरल। क्वाड्रिलेटरल के ऊपर चलते हैं। तो मैंने अभी जैसे बताया डायग्राम के अकॉर्डिंग दोनों को कंबाइन करके देखना है, तो दोनों को कंबाइन कर लेता हूँ। तो क्वाड्रिलेटरल फिगर कौन सी बनी, ओ बी ओ डैश और ये सी। तो लिख देता हूँ इन क्वाड्रिलेटरल, इन क्वाड्रिलेटरल ट्रायंगल का क्वाड्रिलेटरल का नाम क्या है, ओ बी ओ डैश और साथ में क्या आ गया, सी आ गया। तो sum of all interior angle किसके बराबर होता है, 180 डिग्री के बराबर होता है। तो इस 180 degree, sorry, sum of all interior angle किसके बराबर है, 360 डिग्री के बराबर। तो देखिए इसके केस में कौन कौन से एक्सटीरियर पॉइंटेड एंगल है। एक तो एंगल ये आ रहा है पहला नंबर, ये एंगल कितना आपको यहाँ के केस में बताया, जब एक्चुअल में बेस सेम हो तो दोनों ट्रायंगल का जो एंगल पॉइंटेड है वो सेम रहता है। अगर ये एंगल ए है तो ये एंगल भी कितना होगा, ए, इसलिए मैं इसके केस में इसका नाम भी यहाँ के केस में मेंशन कर देता हूँ एंगल ए। ये पहला आ गया इंटीरियर एंगल। प्लस इसी पॉइंट के अकॉर्डिंग दूसरा एंगल देखिए। अब दूसरा एंगल कौन सा पॉइंटेड इसके पॉइंट के अकॉर्डिंग याद रखिए, जब दो नॉर्मल लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं, जब दो नॉर्मल लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं तो इन दोनों को ऐड करके जो टोटल एंगल बनता है वो हमेशा कितना होता है, 90 डिग्री। इसलिए ये नॉर्मल लाइन और ये नॉर्मल लाइन दोनों का एंगल सबको ऐड करके कितना आ जाएगा, 90 डिग्री आएगा। तो इसका मीनिंग एंगल बी की वैल्यू कितनी होगी, 90 होगी। यहाँ के केस में मैं मेंशन कर देता हूँ, एक एंगल और मिल गया मुझे 90 डिग्री। प्लस अगर बात करें तीसरे एंगल की बात करते हैं तो इस तीसरे एंगल देखिए इसके केस में ओ डैश की वैल्यू तो मुझे पहले भी नहीं पता थी, तो इसी पॉइंट के अकॉर्डिंग हम लोगों ने ये नॉर्मल पॉइंट के अकॉर्डिंग इस एंगल का नाम क्या रख दिया, ओ डैश रख दिया। ये यहाँ के केस में ओ डैश रहने दिया। अब इसी पॉइंट के अकॉर्डिंग ये फिर से नॉर्मल लाइन, ये वाली लाइन भी अगर बात करें तो ये इंसिडेंट करके मुड़ी नहीं थी या इमर्जन करके मुड़ी नहीं थी, इसके पॉइंट के अकॉर्डिंग भी दोनों को एंगल का सम करके तो कितना आ जाना चाहिए, 90 डिग्री। तो यहाँ पे फर्दर मैंने कितना लिख दिया, 90 डिग्री। और इन सबको ऐड करके टोटल एंगल का सम कितना आना चाहिए, 360 डिग्री के बराबर। अब मैं इसे सॉल्ट आउट करता हूँ तो कितना आ जाएगा, ए प्लस नाइन्टी और नाइन्टी कितना हो गया, 180 हो गया, और ये O dash as it is रहने दिया, ये plus one eighty is equal to three sixty के बराबर आया। अब ए प्लस ओ डैश यहाँ के केस में ये 180 प्लस का वहाँ जाके क्या आ जाएगा, माइनस का 360 माइनस 180 आ गया। इस पॉइंट के according A plus O dash अगर बात करें कितना आ गया, 180 डिग्री के बराबर। ये क्वेश्चन नंबर आपकी बनेगी 6। अगर मैं फिफ्थ और फोर्थ सिक्स को कंपेयर करता हूँ तो कंपेयर करने पे देखिए क्या आ जाएगा। एज कंपेयरिंग, अगर मैं दोनों को कंपेयर करता हूँ, कंपेयरिंग फिफ्थ एंड सिक्स, तो उस पॉइंट के अकॉर्डिंग मेरा आंसर क्या बन जाएगा, ये देखिए इधर भी 180 इधर भी 180, इसका मीनिंग आर वन, इसका मीनिंग आर वन प्लस क्या आ जाएगा, are to किसके बराबर आया, प्लस ओ डैश किसके बराबर आया, 180 डिग्री, और 180 डिग्री प्लस अगर बात करें, sorry R one plus R two plus O dash is equal to किसके बराबर आना चाहिए, ये ए प्लस क्या आ जाएगा, ओ डैश। ये मैंने यहाँ के केस में मेंशन कर दिया, ठीक है, क्योंकि दोनों को इक्वेट करो 180 180 बराबर रहना चाहिए, that is why. अब इसी पॉइंट के अकॉर्डिंग अगर बात करें तो यहाँ के केस में ओ डैश ओ डैश आपस में क्या हो गया, कैंसिल, बचा कौन, R one plus R two. यहाँ से क्लियर हुआ R one plus R two किसके बराबर आएगा, ए के बराबर। तो मैंने इसी इक्वेशन को लिया, इसे इक्वेशन नंबर दे देता हूँ सेवन, और इक्वेशन नंबर सेवन को किसमें पुट करने की कोशिश की, इक्वेशन नंबर फोर्थ में, जो इक्वेशन नंबर फोर्थ नीचे बनी थी। तो मैं लिखता हूँ यहाँ के केस में put equation, put equation seventh, seventh को अगर मैं फोर्थ में पुट करता हूँ तो देखिए आंसर क्या आ जाएगा। तो इस पॉइंट के according I plus E as it is रहा, इसी पॉइंट के according minus R one plus R two किसके बराबर है, ए के बराबर, इसलिए यहाँ के केस में minus A is equal to किसके बराबर आ गया, डेल्टा के बराबर। ये हमारे पास जनरली इक्वेशन बन गई एक एंगल ऑफ डेविएशंस को फाइंड आउट करने की। लेकिन अभी इस इक्वेशन को और हम लोग थोड़ा सा सॉल्ट आउट कर सकते हैं। तो मैं देखिए यहाँ के केस में क्या लगाता हूँ, यूजिंग स्नेल्स लॉ, और आप लोगों ने स्नेल्स लॉ का कंसेप्ट पढ़ा था और इसी पॉइंट के अकॉर्डिंग इस इक्वेशंस को और थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो स्नेल्स लॉ की इक्वेशन क्या थी हमारे पास, म्यू is equal to किसके बराबर था, साइन आई अपान क्या था, साइन are के बराबर होता था। हम लोग उसी रूल के अकॉर्डिंग इस कंसेप्ट को यहाँ के केस में सॉल्ट आउट करते हैं। तो देखो इस डायग्राम से थोड़ा सा इस चीज़ को समझने की कोशिश करो। पहले आई है, फिर इसके बाद कौन है, आर वन। जब मैं इस तरफ से फेस से देखूंगा पहले कौन दिखेगा, ई, फिर इसके बाद कौन दिखेगा, are to. तो इसलिए मैं उसी रूल के अकॉर्डिंग इस चीज़ को सॉल्व आउट करता हूँ। म्यू is equal to क्या आ जाएगा, साइन आई अपान क्या आ गया, साइन आर वन आ गया। बट हम लोगों ने पढ़ा हुआ है फॉर स्मॉल एंगल ये दोनों साइन आई किसके बराबर हो जाएगा, आई, क्योंकि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही क्लियर किया था। तो इस पॉइंट के according sine I is almost equals to किसके बराबर आ जाएगा, आई के बराबर, और साइन आर वन किसके बराबर आ जाएगा, यहाँ के केस में आर वन के बराबर। ये दोनों क्लियर हो गए। अब जब दोनों वैल्यूज आई इसमें पुट करता हूँ तो म्यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, म्यू is equal to कितना आ जाएगा, ये साइन आई की जगह आ गया आई, और इधर आर वन की जगह क्या आ जाएगा, आर वन आ गया। और इसी पॉइंट के अकॉर्डिंग अगर इसे थोड़ा सा सिंप्लीफाई किया जाए, आर वन नीचे डिवाइड दूसरी साइड जाके क्या आ जाएगा, मल्टीप्लाई, तो mu R one is equal to किसके बराबर आ जाएगा, आई के बराबर। That's the equation number is your ninth. मैंने इसे नाइन्थ इक्वेशन रख दिया। अब इसी इक्वेशंस के अकॉर्डिंग हम लोग अगले पॉइंट पे चलते हैं। अब स्नेल्स लॉ लगाते हैं फिर से, यूजिंग स्नेल्स लॉ, और इस स्नेल्स लॉ के अकॉर्डिंग ये भी आ जाएगा। यहाँ के केस में आप लोगों ने पढ़ा कि हमारा म्यू किसके बराबर था, mu is equal to sine हमारे पास था ई अपान किसके बराबर, साइन are to. अब ये कैसे बना, क्योंकि मैंने आपको बताया एक बार राइट साइड से देखना है, एक बार लेफ्ट साइड से। तो हमारे पास जब राइट साइड से देखा गया ई पहले आया फिर are to आया, इसलिए मैंने इस स्नेल्स लॉ के अकॉर्डिंग ये फॉर्मूला बना दिया। फॉर स्मॉल एंगल के लिए हम लोगों ने बार बार पढ़ा होगा, फॉर स्मॉल एंगल के लिए हमारे पास यही चीज़ें टैकल करके कितना आ जाएगा, ये हमारे पास इक्वेशन बन जाती है म्यू is equal to किसके बराबर, साइन ई, ई अगर बात करें सॉरी it's sine ई किसके बराबर आ जाएगा, ई के बराबर, और साइन are to किसके बराबर आ जाएगा, ऑलमोस्ट are to के बराबर। ये पॉइंट क्लियर हो गया। अब ये दोनों वैल्यूज़ को यहाँ पे पुट करते हैं तो क्या आ जाएगा, म्यू is equal to यहाँ के केस में ई आ जाएगा, और यहाँ के केस में अगर बात करें तो क्या आ जाएगा, are to आ जाएगा। ये पॉइंट आया, are to नीचे डिवाइड दूसरी साइड जाके क्या आ जाएगा, मल्टीप्लाई, और इस पॉइंट के अकॉर्डिंग ये ई की वैल्यू बनी। अब इसे रख लेता हूँ मैं इक्वेशन नंबर यहाँ के केस में टेन। अब देखिए हमारे पास इक्वेशन नंबर नाइन थी ये वाली, और इक्वेशन नंबर टेन ये है, तो दोनों की वैल्यूज़ को पुट कर देता हूँ मैं इक्वेशन नंबर एट में। तो मैं लिखता हूँ put equation, equation nine and ten in equation number किस में पुट करनी है, एट में। तो एट में पुट करता हूँ तो देखिए क्या आंसर आ जाएगा। इस पॉइंट के अकॉर्डिंग जो हमारे पास आंसर निकल के आएगा वो आ जाएगा आई की वैल्यू। देखिए ये आई की वैल्यू पुट करनी है, तो आई की वैल्यू है कितनी मेरे पास, म्यू आर वन, इसलिए आई की जगह इधर पुट करने लगा हूँ, कितना है ये, म्यू की जगह आई की जगह आ जाएगा म्यू, यहाँ के केस में म्यू आर वन आ गया, म्यू आर वन।
ठीक है। प्लस अगर बात करें ई की वैल्यू, ई की वैल्यू कितनी आ गई, म्यू आर टू। इस पॉइंट के अकॉर्डिंग क्या आ जाएगा, म्यू आर टू आ गया। इसी पॉइंट के अकॉर्डिंग माइनस ए था, माइनस ए का माइनस ए रहने दिया, इज इक्वल टू किसके बराबर था, डेल्टा, ठीक है। अब देखिए दोनों में से कॉमन क्या आ रहा है, म्यू कॉमन आ गया, यहाँ के केस में क्या बच गया, R one plus R two आ गया, और ये कितना आ गया, minus A is equal to delta आ गया। अब आपने पीछे सॉल्ट आउट किया R one plus R two किसके बराबर है, ए के बराबर, तो इस पॉइंट के अकॉर्डिंग अगर बात करें तो कितना आ जाएगा ये ए, यहाँ के केस में माइनस ए, इस पॉइंट के अकॉर्डिंग कितना आ गया ये डेल्टा के बराबर। अब दोनों में से कॉमन क्या आ रहा है, कॉमन अगर बात करें तो पॉइंटेड ए आ रहा है, तो बचा क्या यहाँ के केस में, mu minus one into A is equal to delta. That's your final equation जो आपको यहाँ के केस में फाइंड आउट करके बता रही है कि एंगल ऑफ मिनिमम डेविएशन कितना होगा। तो यहाँ से क्लियर हुआ कि जैसे जैसे रिफ्रैक्टिव इंडेक्स इंक्रीज होता जाएगा वैसे वैसे एंगल ऑफ डेविएशन भी कंटिन्यूसली क्या होता जाएगा, इंक्रीज होता जाएगा। अब हम लोगों ने इसका जो सेकंड पार्ट है मैं आप लोगों को फर्दर सेकंड वीडियो में बताता हूँ कि एग्जैक्ट अगर बात करें कैसे कैसे हम लोगों ने फर्दर एक्सपेरिमेंट किया और जिसके अकॉर्डिंग ये कंफर्म हुआ कि एंगल को चेंज करने पे और वैल्यू कैसे चेंज हो सकती है, ठीक है। सो I hope कि आप लोगों को सबको ये डेरिवेशन कैसे थी और किस तरीके से निकालनी थी क्लियर हुई होगी। मैं जनरली जल्दी से एक क्विक रिवीजन पॉइंट के अकॉर्डिंग आपको बताता हूँ। आपको इसके लिए सिर्फ और सिर्फ इसी शॉर्टकट ट्रिक्स को याद रखना है। पहले लेफ्ट साइड, फिर राइट साइड, फिर अपर ट्रायंगल, फिर lower triangle and the quadrilateral. इस रूल को इंप्लीमेंट करेंगे तो हमारी ये डेरिवेशंस क्लियर हो जाएगी, ठीक है। I hope सबको क्लियर हुआ होगा। तो ओके, सो अभी इतना ही करते हैं। Okay, thank you and have a good day बेटा।